Hello student, welcome to my YouTube channel R.N. Education Foundation. हम आपको पढ़ा रहे थे भौतिक विज्ञान में, यानी class10 के भौतिक विज्ञान में परावर्तन तथा अपवर्तन, जिसमें हमने कुछ लेक्चर आपको दो लेक्चर दे चुके हैं। उसमें हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा था कि परावर्तन के नियम बता चुके थे उसके पहले वाले लेक्चर में। फिर इस लेक्चर में हम पढ़ा था कि दर्पण किसे कहते हैं और दर्पण में कैसा प्रतिबिंब बनता है, ये सब समझे थे। आज हम पढ़ते हैं उससे थोड़ा सा आगे। कल हमने बताया था कि समतल दर्पण, आज अवतल दर्पण को समझते हैं। उसमें हमने अवतल दर्पण को बनाना भी बता चुके थे कि अवतल दर्पण कैसा होता है। तो हमने एक चीज़ बताया था, और दर्पण कितने होते हैं, दो प्रकार के होते हैं, एक समतल होता है, एक गोलीय दर्पण होता है। तो आज हम पढ़ रहे हैं गोलीय दर्पण, जो हमारे लिए जरूरी है। ये हमारे सबसे ज़्यादा पेपर में पूछा जाता है गोलीय दर्पण। तो गोलीय दर्पण में देखो, इसको समझते हैं कि गोलीय दर्पण को थोड़ा सा और जूम कर देते हैं ताकि आपको क्लियरली दिखाई दे। अब आपको दिख रहा है। तो दर्पण दो प्रकार के होते हैं, एक अवतल दर्पण, दूसरा उत्तल दर्पण। हमने इसकी डिफिनेशन भी बताई थी। दर्पण, दर्पण को कैसे बनाते हैं, इसमें क्या करते हैं, एक ऐसे सपोज कर लीजिए, ऐसे गोला ले लिया गया, यहाँ पे ये गोला ले लिया गया, यानी कांच का खोखला गोला ले लिया गया, उसको काट दिया गया, काट के एक पृष्ठ पर पॉलिश कर दिया जाए। अब इसको देखो, काट के तो आप किसी भी तरह से काट सकते हो। एक तो हम ऐसे काट दें, यहाँ पे अगर इस दर्पण को ले लिया जाए और इसको काट दिया जाए इस तरह से, ये कट गया कि नहीं, यानी ये दर्पण जो हुआ इस तरह कट गया। एक इधर से काट दिया और इसको काट के क्या कर दिया, अलग कर दिया इस पे। अब काट के ये पूरा वाला भाग जो रहेगा इसको अगर हम मिला दें तो ये मिल सकता है, ऐसी बात नहीं है, बस हमने ऐसे इसको काट दिया गया, ये काट के अलग कर दिया गया। अब इसके देखो बताए थे, दर्पण वह होता है जिसके एक पृष्ठ पर पॉलिश की गई होती है, यानी कांच के, और दूसरे पृष्ठ से प्रकाश का परावर्तन होता है। तो किसी भी एक पृष्ठ पर पॉलिश कर दो। जब हम सपोज कर लीजिए कि इस वाले पृष्ठ पर पॉलिश कर देते हैं, यानी यहाँ पर इस वाले पृष्ठ पे पॉलिश करेंगे यहाँ पर, तो ये देखो बाहर वाले या आप देखो अंदर वाले पृष्ठ, इस पर पॉलिश कर सकते हो। क्या और कोई मेथड है आपका पॉलिश करने का? नहीं। या तो हम किसी भी दर्पण को जब काटा जाए, यानी गोले, खोखले गोले को, तो उसको दो ही प्रकार से हम पॉलिश कर सकते हैं। या तो दर्पण के जो होगा यहाँ पर गोलीय कोश होगा उसके बाहर वाले पृष्ठ पर, या तो अंदर वाले पृष्ठ पर। जब अंदर वाले पृष्ठ पे बनेंगे तो इसीलिए यहाँ पर जो दर्पण बनता है वो दो प्रकार का, एक गोलीय दर्पण में, एक अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण। अब हम समझते हैं कि अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण होता क्या है। अब देखो यहाँ पर हमने बनाया अवतल दर्पण का, आपको थोड़ा सा जूम कर देते हैं कि अवतल दर्पण की परिभाषा बता देते हैं, अभी बहुत सारी परिभाषा है, बस आपको समझना है कि परिभाषा को कैसे हम क्या करते हैं, लिखते हैं। लिखा हुआ अवतल दर्पण, इंग्लिश में बोलते हैं कॉनकेव मिरर। कॉनकेव मिरर कह रहा है कि गोलीय, वह गोलीय दर्पण जिसका बाहरी भाग पर पॉलिश हो तथा अंदर वाला भाग चिकना हो, उसे अवतल दर्पण। तो अभी हमने बताया था कि वह दर्पण जिसका बाहरी भाग क्या हो, पॉलिश किया गया हो। जैसे ये सपोज कर लीजिए ये दर्पण है, इसमें ये दर्पण है, इस दर्पण में बाहरी वाला भाग कैसा है, ऐसे था ये दर्पण, और इसके बाहरी भाग वाले भाग पे क्या कर दिया गया, पॉलिश कर दिया गया। तो अंदर वाला भाग कैसा हो गया, चिकना हो गया, यानी बाहरी वाले भाग पॉलिश कर दिया गया और अंदर वाला भाग चिकना हो गया, तो उसे हम क्या बोलते हैं, अवतल दर्पण। तो ये हो जाएगा अवतल दर्पण। ये पूछ रहा है कि अवतल दर्पण किसे कहते हैं, यानी वह गोलीय दर्पण जिस पे बाहरी वाला भाग पॉलिश किया और अंदर वाले भाग से प्रकाश का परावर्तन हो। तो देखो किरणें कैसे आ रही हैं, ऐसे आई, इन पे किरणें ऐसे आई थी, यानी यहाँ पर दबे हुए भाग की तरफ आती है, तो इन्हें अवतल दर्पण कहते हैं। अगला फिर इसी में दूसरा है, हो गया। देखो उत्तल दर्पण, उत्तल दर्पण किसे कहते हैं, इसे इंग्लिश में बोलते हैं कॉन्वेक्स मिरर। लिखा हुआ है वह गोलीय, वह गोलीय दर्पण जिसके अंदर वाले भाग पर पॉलिश की गई हो। कह रहा है अंदर वाले भाग पर पॉलिश की गई हो, यानी अंदर वाला भाग पे पॉलिश हो तथा कह रहा है बाहरी भाग चिकना हो, तो उसे हम उत्तल दर्पण कहते हैं। तो देखो एक यहाँ पर लिखा बना हुआ दर्पण, ये ऐसे गोल है, इस तरह ऐसे है। देखो यहाँ पर, तो ये बाहरी वाला भाग कौन सा होगा, लेफ्ट साइड का, और अंदर वाला भाग इस साइड का। तो इधर देखो कैसे कर दिया गया, ये पॉलिश कर दिया गया। जब अंदर की तरफ पॉलिश कर दिया गया और बाहरी भाग क्या है, ये चिकना, यानी ये वाला भाग क्या है, चिकना है, तो इसे हम बोलते हैं उत्तल दर्पण। तो उत्तल दर्पण यहाँ पे अभी इसको आगे और बताएंगे डिफिनेशन इसमें, तो आपसे कह दिया जाए, ऐसे भी कह सकते हैं वह गोलीय दर्पण जिससे बाहरी भाग से प्रकाश का परावर्तन होता है। यही तो भाग से प्रकाश का परावर्तन होगा, यानी प्रकाश का परावर्तन इसी से तो होगा, अंदर वाले से हो नहीं सकता, तो इसको हम प्रकाश का परावर्तन यानी बाहरी भाग से प्रकाश का परावर्तन होता है, उसे हमको क्या बोलते हैं, उत्तल दर्पण। या ऐसे भी कह वह गोलीय दर्पण जिसके अंदर वाला भाग खुरदुरा है, इसको आप देखो ऐसे डैश करके लिखा है तो इसको बोलते हैं खुरदुरा, खुरदुरा है और बाहरी भाग क्या है, चिकना है, उसे हम उत्तल दर्पण कहते हैं। फिर अगली हेडिंग देखते हैं क्या है इसी में। अब हमें क्या पढ़ना है कि अभी तक हमने ये पढ़ लिया, अब हमें दर्पण से कुछ संबंधित परिभाषाएं पढ़नी है। यानी कोई दर्पण होता है तो उससे परिभाषाएं कौन-कौन सी बनेंगी वो हम समझते हैं। तो देखो इसमें यहाँ पर है लिखा हुआ, सबसे पहले है, ये आपको विजिबल हो रहा होगा नहीं हो रहा, हम थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं।
ये आपको विजुअल हो रहा है। सबसे पहले लिखा हो दर्पण का ध्रुव, यानी ध्रुव किसे कहते हैं उसकी डिफिनेशन हम बनाते हैं दर्पण का ध्रुव। तो देखो दर्पण का ध्रुव क्या होगा, लिखा हुआ है दर्पण का ध्रुव, दर्पण का ध्रुव। ध्रुव किसे कहते हैं, परिभाषा को समझो। परिभाषा में क्या बहुत ही आसान होगा, कोई बहुत ज़्यादा टिपिकल परिभाषा किसी भी यहाँ पे है ही नहीं थ्योरम। पहले हम इसमें थोड़ा सी परिभाषा को समझने के लिए एक दर्पण बना लेते हैं, चाहे उत्तल हो चाहे अवतल हो। अगर उत्तल दर्पण अवतल बनाते हैं तो ये अवतल है क्योंकि इसके बाहरी वाले पृष्ठ पर पॉलिश की गई है, और ये उत्तल है क्योंकि इसके अंदर वाले भा-, भाग पर पॉलिश की गई। तो इसको आप जानते हैं ये कौन सा दर्पण अवतल है और ये क्या है, उत्तल है। तो कह रहा है कि यहाँ पर तो इसके देखो मध्य बिंदु, यानी यहाँ पर ये कोई बिंदु P हो जाए जिससे हम ध्रुव कहेंगे, ये P होगा। तो बोलते हैं परिभाषा, ये दर्पण है, दर्पण के मध्य बिंदु को ध्रुव कहते हैं। तो ऐसे लिख सकते हैं दर्पण के मध्य बिंदु को, को ध्रुव कहते हैं, ध्रुव कहते हैं। इसे किससे लिखते हैं, P से। देखो हमने P से डिनोट्स किया है तो इसे P से लिखते हैं, P से लिखते हैं, ये हो जाएगा। तो आपको परिभाषा अगर लिखना हो तो बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है। ये दर्पण है तो दर्पण के मध्य बिंदु, चाहे उत्तल हो चाहे अवतल दर्पण किसी के भी, तो यहाँ पर इनके मध्य बिंदु यानी यहाँ पे जो मध्य बिंदु है इसका दर्पण का बीचों बीच जो भाग बिंदु मिलेगा उसी को हम बोलते हैं दर्पण का ध्रुव। फिर अगला टॉपिक है वक्रता केंद्र। हम ऐसे लिखा हुआ पीडीएफ आपको मिल जाएगा। वक्रता केंद्र देखो लिख सकते हैं, वक्रता केंद्र की परिभाषा क्या होगी, वक्रता केंद्र। वक्रता केंद्र अभी आपको बताए थे गोलीय दर्पण कैसे बनाया जाता है, किसी खोखले गोले को काट कर बनाया जाता है। ये तो कंफर्म है क्योंकि परिभाषा बताते समय हमने आपको बताया था कि गोलीय दर्पण को काट कर बनाया जाता है। तो इसकी डिफिनेशन सेम उसी प्रकार बनेंगे। इसको जिस खोखले गोले को काट कर बनाया गया था, यानी गोलीय दर्पण जिस खोखले गोले का भाग होता है उसके केंद्र को ही वक्रता केंद्र करते हैं। तो यहाँ परिभाषा लिखेंगे गोलीय गोलीय दर्पण जिस खोखले खोखले गोले का भाग होता है, ये होता है होता है उसके केंद्र केंद्र को ही वक्रता केंद्र कहते हैं, वक्रता केंद्र कहते हैं। अभी हमने डिफिनेशन आपको उत्तल और अवतल दोनों जानते होंगे, तभी आपको बताया था कि एक फिगर बना ले, एक उत्तल का, तो ये उत्तल हो गया ना, आप पहचान ही जाओगे, और ये क्या होगा, अवतल होगा। तो आप देखो ये झुका किसकी तरफ है, इसकी तरफ, तो यहाँ से अगर ऐसे खींच दें तो इनका केंद्र कहीं यहीं पे होगा, क्योंकि आप जानते हो गोले को जब आपने कोई प्रकार से गोला खींचते हो तो उसका कहीं केंद्र मिलता है, तो सेम वही खोखला गोला है, तो इसको यहाँ पर सी हो जाएगा। अगर इसमें उत्तल दर्पण में देखेंगे तो उत्तल दर्पण में केंद्र किधर की ओर होगा, यहाँ पर हो जाएगा, सी राइट साइड में होगा। अवतल दर्पण में सी कितना लेफ्ट साइड होता है, उत्तल दर्पण में सी लेफ्ट साइड होता है। तो इसे लिख सकते हैं, इसे कैपिटल सी से लिखते हैं, ये हो जाएगा यहाँ पे। तो आप परिभाषा जितना हम लिखा रहे हैं उसको आप लिख लीजिए। पीडीएफ आपको जब ये लेसन खत्म होगा तभी आपको मिलेगा, इसके पहले नहीं मिलेगा। तब तक आपको ये परिभाषा जो हम लिखा रहे हैं अपने हैंड रिटन लिखेंगे तो हैंड रिटन सबसे अच्छा होता है, क्योंकि हम लिखे होते हैं एक बार पढ़ते हैं तो और अच्छे से समझ में आ जाता है। इसलिए जो नोट्स है आपको लिखा रहे हैं वैसे आप लिखते चले जाइए, आपको बहुत अच्छे से तैयार हो जाएगा। अगला टॉपिक है मुख्य अक्ष। अब देखो मुख्य अक्ष किसे कहते हैं, इसी में मुख्य अक्ष होगा, मुख्य अक्ष। तो परिभाषा लिखते हैं मुख्य अक्ष किसे कहते हैं, मुख्य अक्ष। देखो मुख्य अक्ष किसे कहते हैं, तो मुख्य अक्ष की जो परिभाषा होगी तो अभी आपको बताया दर्पण का ध्रुव तथा वक्रता केंद्र को मिलाने वाली रेखा या होकर जाने वाली, तो ऐसे लिख सकते हैं ध्रुव तथा दर्पण के, के ध्रुव तथा वक्रता केंद्र, वक्रता केंद्र से होकर जाने वाली जाने वाली रेखा को को मुख्य अक्ष कहते हैं। मुख्य क्या कहते हैं? अक्ष कहते हैं। इंग्लिश बोलते हैं प्रिंसिपल एक्सिस कहते हैं। देखो इसको समझते हैं कि दर्पण का मुख्य अक्ष देखते हैं इसको। अब इसका दोनों दर्पण आपको मालूम होगा तो दोनों दर्पण बनाएंगे, फिगर बना लेते हैं। तो एक अवतल होता है दर्पण और दूसरा कौन सा होता है कि उत्तल दर्पण। तो अवतल दर्पण में बाहर वाले पृष्ठ पर पॉलिश की जाती है, ये पॉलिश की गई, और उत्तल वाले में अंदर वाले पे पॉलिश कर देते हैं, ये उत्तल दर्पण हो गया। अब यहाँ पे देखो, अभी बताए थे दर्पण का मध्यबिंदु ध्रुव कहलाता है, नीचे पी से लिखते हैं। कुछ दूरी पे क्या होता है, केंद्र, ये सी हो जाएगा, यहाँ पे ये पी होगा और इस तरफ क्या होगा, सी होगा। ऐसे एक रेखा यहाँ पर चली जाए, सीधे निकल जाए, सपोज कर लीजिए पी क्यू हो जाए, और यहाँ पे भी ऐसे एक रेखा निकल जाए, सपोज कर लीजिए ये क्या पी क्यू हो, चाहे पी क्यू इधर भी लिख सकते हैं। तो यही कह रहा है दर्पण के ध्रुव यानी पी तथा वक्रता केंद्र सी से होकर जाने वाली रेखा को मुख्य अक्ष कहते हैं। तो ये देखो पी क्यू क्या हो, मुख्य अक्ष है, यानी हम लिख सकते हैं पी क्यू मुख्य अक्ष है, मुख्य अक्ष है। अगले डिफिनेशन देखो, अगला है वक्रता त्रिज्या। तो वक्रता त्रिज्या कैसे लिखते हैं, उसको पीडीएफ में लिखा हुआ आपको विजिबल नहीं होगा, बस हम ऐसे लिखते हैं। देखो वक्रता त्रिज्या, इसको किससे प्रदर्शित करते हैं, कैपिटल आर से। परिभाषा क्या हो जाएगी वक्रता त्रिज्या, तो देखो बहुत आसान सी परिभाषा, ये नहीं आपको परेशान होना कि बहुत यहाँ पे। अब पहले हम परिभाषा लिख देते हैं। तो अभी बताए थे दर्पण के ध्रुव, दर्पण, दर्पण के ध्रुव व वक्रता केंद्र, वक्रता केंद्र के बीच की दूरी को, दूरी को वक्रता त्रिज्या कहते हैं, वक्रता त्रिज्या कहते हैं, कहते हैं। इससे किसे लिखते हैं, कैपिटल आर से लिखते हैं, इसे कैपिटल आर से लिखते हैं।
अब देखो इसका फिगर बना के समझते हैं। तो ये इसमें हो गया वक्रता त्रिज्या। तो परिभाषा अभी आपको और अच्छे समझ में आ जाएगी, बस दर्पण का थोड़ा सा फिगर देख लो। वक्रता त्रिज्या, ये अवतल दर्पण हो गया, ये उत्तल दर्पण हो गया। अब इसके अभी बताए थे कि एक रेखा ये क्या हो जाएगा, अभी इस बिंदु को हम P मान सकते हैं यहाँ पे, और ये क्या हो जाएगा, C हो जाएगा। और उत्तल दर्पण में यहाँ पर P होगा और इसके राइट साइड में क्या हो जाएगा, C हो जाएगा। अब इन्हीं की दूरी, वही इसमें कहा गया परिभाषा देखो कि दर्पण के ध्रुव तथा वक्रता केंद्र के बीच की दूरी, दर्पण का ध्रुव P हो गया, वक्रता केंद्र क्या C हो गया, इन्हीं के बीच की दूरी को हम क्या बोलते हैं, वक्रता त्रिज्या। तो यानी अवतल दर्पण में लेफ्ट साइड वक्रता त्रिज्या होगी और उत्तल दर्पण में देखो यहां से यहां तक ये क्या होगा, राइट साइड होगा, तो इसकी वक्रता त्रिज्या हो जाएगी। तो वही इसमें पूछ रहा था वक्रता त्रिज्या क्या होगा। अगला टॉपिक है मुख्य फोकस। अब पहले इसको हम परिभाषा लिख देते हैं, फिर इसके बाद समझते हैं कि मुख्य फोकस होता क्या है। तो देखो इससे मुख्य फोकस क्या होता है, आपने पीछे बताया थे मुख्य अक्ष। तो मुख्य अक्ष के समांतर, मुख्य अक्ष के समांतर समांतर आने वाली आने वाली प्रकाश की किरणें, प्रकाश की किरणें परावर्तन के पश्चात, परावर्तन के पश्चात के पश्चात मुख्य अक्ष के अक्ष के जिस बिंदु से होकर जाती है, जिस बिंदु बिंदु से होकर जाती हैं या जाती हुई प्रतीत होती है, जाती हुई प्रतीत होती है, प्रतीत होती है, उस बिंदु को, उस बिंदु को मुख्य फोकस कहते हैं। परिभाषा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, क्योंकि पेपर में कई बार ये पूछा गया दो नंबरों में, इसे एफ से यानी मुख्य फोकस एफ कहते हैं। अब इसको समझते हैं, ये परिभाषा लिख दिया। अब अभी आपको डायग्राम बनाएंगे तो डायग्राम अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। तो पहले देखो इसका डायग्राम बनाते हैं।
तो अभी आपको हमने बताया था दो दर्पण होते हैं, एक उत्तल दर्पण और दूसरा कौन सा, अवतल दर्पण। तो सबसे पहले हम बनाते हैं फिगर इसमें उत्तल दर्पण का। जब उत्तल दर्पण का फिगर बनाएंगे तो देखो ये सपोज कर लीजिए ये दर्पण है, ये यहाँ पे दर्पण हो जाए, यानी कोई भी दर्पण, अभी इस पर हमने पॉलिश नहीं किया कि पॉलिश किया है, जब पॉलिश करेंगे तो आपको कंफर्म हो जाएगा। तो एक मान लिया कि ये दर्पण है, अब दर्पण पे प्रकाश किरणें जब खींचेंगे इसमें तो प्रकाश किरणें डाली जाएगी। इससे पहले यहाँ पर देखो इसको हम क्या कर दे, पॉलिश कर दे, तो ये क्या हो गया, बाहर वाले पृष्ठ पर पॉलिश कर दिए, इसलिए कौन सा बन गया दर्पण, अवतल दर्पण। अवतल दर्पण ये हो जाएगा अवतल दर्पण। फिर इसके बाद बताए थे एक और परिभाषा कि मुख्य अक्ष, मुख्य अक्ष बताए थे, तो मुख्य अक्ष आप ऐसे सीधा खींच दीजिए तो ये क्या हो जाएगा, मुख्य अक्ष हो गया यहाँ पे। तो अभी इसमें परिभाषा, इसको हम किससे लिखते थे, ये पी से लिखा जाता था और वक्रता केंद्र क्या होता था, सी से लिखा जाता था। ये पी हो गया और ये क्या हो गया, सी हो गया। अब कहा गया परिभाषा कि मुख्य अक्ष के समांतर, देखो इसमें लिखा है मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली प्रकाश की किरणें परावर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के जिस बिंदु से होकर जाती है उस बिंदु या जाती हुई प्रतीत होती है उस बिंदु को हम मुख्य फोकस कहते हैं। एक फिगर और इसमें बना लेते हैं, ये तो उत्तल अवतल का हो गया, फिर दूसरा बना लीजिए इसी में अवतल का, ओ सॉरी उत्तल का बनाते हैं, तो ये उत्तल दर्पण हो गया। इसमें जब खींचेंगे किरणें तो दूसरी किरणें कैसी जाएंगी इसमें, ये हो गया मुख्य अक्ष, यानी इसको हम किससे लिखते हैं, ये P हो जाएगा और राइट साइड क्या हो जाएगा, C हो जाएगा। अब आप इसको क्या करिए, मुख्य अक्ष के समांतर, तो ये मुख्य अक्ष यानी पीसी क्या है, मुख्य अक्ष है, मुख्य अक्ष के समांतर यहाँ पर किरणें खींचेंगे। जब किरणें खींचेंगे तो कैसा दिखेगा, देखो यहाँ से प्रकाश किरणें ऐसे चलेंगी, यहाँ पर पहुंचेंगी, सीधा समांतर हो गई। फिर ये प्रकाश किरणें ऐसे गई, ये समांतर हो गई, फिर प्रकाश किरणें गई, ये समांतर हो गई, फिर प्रकाश किरणें गई, ये समांतर हो गई यहाँ पर। और इस पे देखो, फिर इसी में अगर इस दर्पण में हम खींचते हैं तो प्रकाश किरणें ऐसे गई, ये समांतर हो गई, तो मुख्य अक्ष के समांतर ये किरणें हो गई, मुख्य अक्ष के समांतर ये किरणें हो गई, और मुख्य अक्ष के समांतर क्या हो, ये किरणें हो गई। यानी यहाँ पर किरणें खींची गई, ये किरणें क्या है, मुख्य अक्ष के समांतर, जो किसकी ओर आ रही है, दर्पण की ओर आ रही है। तो ऐसे हमने खींच दिया तो ये दर्पण की ओर जा रही है, चाहे उत्तल हो चाहे अवतल हो, ये दर्पण की ओर ऐसे चली गई।
अभी कहा गया दर्पण से परावर्तन के पश्चात, तो देखो लिखा हुआ है परावर्तन। अब परावर्तन जब दर्पण पे पहुंचेगी तभी परावर्तन होगा, तो परावर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के जिस बिंदु से होकर जाती है उसे हम क्या बोलते हैं, मुख्य फोकस कहते हैं। अब मुख्य फोकस के लिए देखो ये किरणें जैसे आई, सपोज करिए कहाँ से जाएंगी, ये आई तो ऐसे निकल गई किरणें, दूसरी आएगी तो देखो कैसे निकलेगी, इसी के बिंदु से यहां से निकल गई ऐसे, एक यहां से जो होगी तो अंदर की ओर झुका इसलिए प्रकाश किरणें एक ऐसे निकल गई, यहां से जो प्रकाश किरणें आई ये कैसे निकल गई, देखो यहां से निकल गई। तो ये देखो किस बिंदु पर मिल रही है ये सब किरणें, ये सब किरणें जिस बिंदु पर मिलती है इसी को एफ कहते हैं। यही कहा गया मुख्य अक्ष के समांतर आने वाले प्रकाश की किरणें परावर्तन के पश्चात मुख्य फोकस के, ये वो मुख्य अक्ष के जिस बिंदु से होकर जाती है, इसी बिंदु से होकर जा रहे हैं मुख्य अक्ष के, तो इसी बिंदु को मुख्य फोकस कहते हैं। अब इसमें देखो और दूसरा देखिए इसी में उत्तल दर्पण में, तो उत्तल दर्पण को देखते हैं तो उत्तल दर्पण हो जाएगा, ये उत्तल दर्पण है। इसमें जब बनाएंगे तो दर्पण देखो कैसा होगा, ये परावर्तन के पश्चात, तो आपको बताए थे परावर्तन के पश्चात जो प्रकाश की किरणें होंगी वो क्या होंगी, दूसरे तरफ नहीं जा सकते, क्योंकि ये अपारदर्शी वस्तुएं, अपारदर्शी वस्तुएं प्रकाश किरणें एक तरफ से दूसरे तरफ कभी भी नहीं जा सकती। जब नहीं जा सकती तो ये परावर्तन के दूसरे तरफ जाएंगे। अब इनका फिगर देखो जब बनाएंगे तो इसमें जब खींचेंगे तो डॉटेड लाइन है, तो हम पहले इधर खींच देते हैं, फिर अभी आपको ये हो गया, फिर इससे गई यहाँ पे इस पे मिला देते हैं, देखो ये तीनों मिल गई। अब इसका फिगर बनाने के लिए हमें ये प्रयोग करना। अब देखो प्रकाश किरणें कैसे, जब यहाँ से परावर्तित हुई तो इसी के सीध में ऐसे चली जाएंगी, दूसरी किरणें परावर्तित के पश्चात ऐसे चली गई, यहाँ से जब परावर्तन हुआ तो ये किरणें कैसे चली, इधर चली गई, और ये जब परावर्तित हुई तो ऐसे चली गई। इनको आपने क्या किया, पीछे बढ़ाया, तो पीछे बढ़ाने पर ये किरणें जाके एफ पे मिल गई। जब एफ पे मिल गई तो यहाँ पर देखो मिलती हुई प्रतीत, यही लिखा रहा है मुख्य अक्ष के जिस बिंदु पर होकर जाती हैं या जाती हुई प्रतीत होती है, तो हमें क्या लग रहा है, इस बिंदु से जाती हुई प्रतीत हो रही है और इस पे क्या है, वास्तविक रूप से मिल रही है, इसी को हम बोलते हैं कि मुख्य फोकस। क्योंकि जिस बिंदु पे अगर मिल रही हो यहाँ पे, तो यहाँ पे मिलती हुई प्रतीत होती है, यहाँ, यहाँ पर मिल रही है अवतल दर्पण में और उत्तल में मिलती हुई प्रतीत हो रही है, तो इसीलिए हम बोलते हैं जब होकर जाती है या जाती हुई प्रतीत होती है। अब इसमें पूछा जाए इसका फोकस कैसा होता है, तो अवतल दर्पण में जो फोकस बनता है वास्तविक बनता है। अवतल दर्पण में फोकस वास्तविक बनता है। देखो वास्तविक मतलब यहाँ डॉटेड लाइनें वास्तविक होता है। और उत्तल दर्पण में कैसा होता है, यहाँ पर देखिए ये डॉटेड खींचा गया, जहां पर डॉटेड खींचा जाएगा तो उत्तल दर्पण में कैसा होता है, उत्तल दर्पण में फोकस, उसी को फोकस ही बोलते हैं, फोकस आभासी होता है, आभासी होता है, मतलब डॉटेड लाइनें हैं तो ये वास्तविक नहीं होता। तो अवतल दर्पण में वास्तविक होता है, तो ये लिख दे रहे फोकस, फोकस वास्तविक होता है और उत्तल दर्पण में आभासी होता है। याद रखना इसमें ये दोनों हो जाएगा। फिर अगला टॉपिक देखते हैं, तो इसको आपको समझ में आ गया होगा, स्क्रीनशॉट लेना हो स्क्रीनशॉट ले लो, ये हो जाएगा। फिर अगला टॉपिक है फोकस दूरी। अब फोकस दूरी सेम वही जैसा अभी आपने पढ़ा था फोकस दूरी। तो देखो फोकस दूरी को हम क्या लिख सकते हैं, अभी मुख्य फोकस पढ़ा तो फोकस दूरी, फोकस दूरी किसे कहते हैं, तो यही हो जाएगा ध्रुव तथा, हमेशा ध्रुव से जितनी दूरियां मापी जाती है इसीलिए लिखा जाएगा दर्पण के ध्रुव, दर्पण के ध्रुव तथा मुख्य फोकस, फोकस के मुख्य फोकस लिखा रहा है, मुख्य फोकस के बीच की दूरी को फोकस दूरी कहते हैं, दूरी कहते हैं। इसे लिखेंगे किससे, इसे स्मॉल एफ से लिखते हैं, स्मॉल एफ से लिखते हैं। अभी हमने पीछे फिगर बनाया था, उसी फिगर में आपको दिखा देते हैं ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाए। देखो स्मॉल एफ से प्रदर्शित करते हैं, ये फिगर हमने बनाया था। तो देखो इस फिगर में आपने ये लिखा हुआ है, इसमें देखो तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी क्या कहलाती है, फोकस दूरी। कहाँ से कहाँ तक की, देखो ये एफ है तो ये दूरी यहाँ से और ये क्या हो जाए एफ, यहाँ तक की दूरी हमको क्या बोलते हैं, फोकस दूरी। और इधर देखो राइट साइड में ये पी है तो P से दूरियां मापी जाती, तो ये P से लेकर यहाँ तक की दूरी को, यानी C तक की दूरी को, F सॉरी P से लेकर F तक की दूरी को हम फोकस दूरी कहते हैं। तो वही कहा गया, दर्पण के ध्रुव तथा मुख्य फोकस के बीच की दूरी को फोकस दूरी, चाहे उत्तल दर्पण में देखो चाहे अवतल, यानी ये P है और ये F है, तो यहाँ पर दर्पण के ध्रुव तथा फोकस, मुख्य फोकस के बीच की दूरी को फोकस दूरी कहते हैं। आप स्क्रीनशॉट इसका ले लेंगे, आपको समझ में आ ही गया होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो मुख्य फोकस है। अगला टॉपिक इसी में है कि वक्रता त्रिज्या तथा फोकस दूरी में संबंध क्या होता है। तो हमने अभी आपको बता भी दिया था कि वक्रता त्रिज्या तथा फोकस दूरी में दूरी भी बताया था किससे प्रदर्शित करते हैं। तो अब पूछा जाता है, कभी कभी पेपर में पूछ लिया जाता है कि फोकस दूरी तथा वक्रता त्रिज्या में संबंध लिखिए, तो क्या हो जाएगा, बस सूत्र याद कर लीजिए, बहुत ही आसान सूत्र है। सूत्र में ये फोकस दूरी बराबर होता है, फोकस दूरी बराबर होता है वक्रता त्रिज्या और बाई क्या होता है, टू होता है यहाँ पर। तो फोकस दूरी को एफ से लिखते हैं और ये हो जाएगा आर बाई टू हो जाएगा। तो फोकस दूरी की परिभाषा एक और बनती है कि वक्रता त्रिज्या की आधी, आधी का मतलब क्या होता है, एक बटा दो, वक्रता त्रिज्या की आधी दूरी को फोकस दूरी कहते हैं। यह हम ऐसे लिख सकते हैं आर बराबर कितना, टू एफ, ये हो जाएगा। तो इसमें देखो आर बराबर टू एफ का मतलब कि फोकस दूरी के दुगनी दूरी को हम क्या बोलते हैं, वक्रता त्रिज्या। यानी अगर वक्रता त्रिज्या की परिभाषा लिखनी है तो फोकस दूरी के दुगनी दूरी को वक्रता त्रिज्या कहते हैं। अब अगला टॉपिक है प्रतिबिंब। अब प्रतिबिंब आपको सबसे पहले समझना पड़ेगा कि प्रतिबिंब होता क्या है। पहले हम प्रतिबिंब को आपको समझाते हैं, इसको थोड़ा सा फिगर बड़ा कर लें ताकि आप पढ़ सको, क्योंकि इसमें थोड़ा सा ज़्यादा लिखना पड़ेगा। ठीक है, पहले तो ये जो लिखा है चाहे आप देख सकते हैं, दो परिभाषा हमने लेकर आया आपके सामने ताकि आपको अच्छे समझ में आए। आप तो अभी बताए थे ना, फिर कॉलेज जाते हो तो कॉलेज जाते समय आप क्या करते हो, अपना चेहरा दर्पण में, समतल दर्पण में देख के जाते हो। अब देख के जाते हो तो आपका कैसा चेहरा दिखाई देता, काला काला तो दिखाई नहीं देता। आप जिस रंग रूप में होते हो, यानी जिस कलर का कपड़ा पहने रहते हो, जिस रंग रूप में आप होते हो, उसी के समान आप क्या होते हैं, दर्पण में दिखाई देते हैं। तो वही इसमें कह रहा है कि दर्पण के किसी वस्तु को जैसे कि तैसा दिखाया तो उसे वस्तु का प्रतिबिंब कहते हैं। यानी कोई दर्पण ले लें, वस्तु को जैसे का तैसा, मतलब अगर आप जिस रंग रूप में होंगे, अगर आपने सफ़ेद कलर का कपड़ा पहना है तो सफ़ेद कलर का, या आपने कोई कान में रिंग पहनी है लड़कियां, तो उनके लिए जो जिस कलर में रिंग पहने रहे उसी रूप में दिखाएगा। ऐसा नहीं उसका कलर चेंज कर दिया जाए तो उसी को प्रतिबिंब कहते हैं। तो वही इसमें कहा गया कि दर्पण किसी वस्तु को वस्तु जैसा ही दिखाए, यानी दर्पण जो होगा छोटा बड़ा दिखाएगा, लेकिन वस्तु जैसा ही दिखाएगा उसमें अंतर नहीं करेगा। तो यानी किसी वस्तु को वस्तु जैसा ही दिखाए तो उसे हम प्रतिबिंब कहते हैं। अब इसमें हम थोड़ी सी अच्छी परिभाषा पढ़ लेते हैं, क्योंकि रे डायग्राम हमें समझना है। तो रे डायग्राम को कैसे देखो, यहाँ पर लिखा हुआ है, किसी वस्तु या प्रकाशिक स्रोत से निकलने वाली प्रकाश की किरणें दर्पण से परावर्तन के पश्चात जिस बिंदु पर जिस बिंदु पर मिलती है, यानी यहाँ पर दर्पण से परावर्तन के पश्चात जिस बिंदु पर मिलती हुई प्रतीत होती है या जिस बिंदु पर मिलती है उस बिंदु को हम प्रकाशिक स्रोत का प्रतिबिंब कहते हैं। यह दो प्रकार का होता है, एक वास्तविक होता है, दूसरा आभासी होता है। यानी प्रतिबिंब जो होते हैं तो किसी प्रकाश स्रोत या किसी वस्तु से चलने वाली प्रकाश की किरणें परावर्तन के पश्चात परावर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष पर जिस बिंदु पे मिलती हैं या मिलती हुई प्रतीत होती हैं। अभी हमने मुख्य फोकस में ही बताया था परिभाषा कि परावर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के जिस बिंदु पर मिलती हैं या मिलती हुई प्रतीत होती हैं उस बिंदु को उस बिंदु को पहले बिंदु का प्रतिबिंब कहते हैं, या ऐसे भी कह सकते हैं उस बिंदु को प्रतिबिंब कहते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा एक डायग्राम बना के आपको समझाते हैं कि डायग्राम जब आप पढ़ेंगे तो थोड़ा सा और बेटर आपको लगेगा। तो डायग्राम देखो, एक छोटा सा वैसे ही डायग्राम ले लेते हैं। अभी हमने अवतल और उत्तल दर्पण तो आप समझ गए होंगे, उसको कहीं अगर बन जाए तो आकृति देख के तुरंत पहचान लोगे। हमने बाहर वाले भाग पे पॉलिश कर दिया, इसलिए कौन सा हो गया बोलिए, और इस पे क्या कर दिया, एक ऐसा ले लिया जिस पे हमने क्या कर दिया कि अंदर वाले भाग पे पॉलिश कर दिया। जब अंदर वाले भाग पे पॉलिश कर दिया तो इस पे देखो किसी वस्तु से चलने वाली प्रकाश की किरणें, जैसे कोई प्रकाश किरणें, यहाँ पर सबसे पहले मुख्य अक्ष खींच देते हैं। जब मुख्य अक्ष खींचेंगे ये मुख्य अक्ष हो गया। अब मुख्य अक्ष से चलने वाली प्रकाश किरणें, यानी कोई वस्तु सपोज कर लीजिए ये ऐसे रखी गई है, यानी एक वस्तु थी जो ऐसे यहाँ पर रखी गई है। अब यहाँ से प्रकाश किरणें निकली, ऐसे गई यहाँ तक। अब परावर्तन होगा तो परावर्तन के पश्चात किसी दूसरी दिशा में ऐसे यहाँ से चली आई। ये सपोज कर लीजिए जिस बिंदु से होकर गई उसको हम बोलते हैं एफ, यानी यहाँ पे जिससे होकर गई इसको एफ बोलते हैं, यानी एफ से होकर चली गई। दूसरी प्रकाश किरणें यहीं से इसी से मुख्य फोकस से होकर चली जाए, यानी यहाँ पर रखा हुआ, या मान लीजिए ये सी रखा गया है, इसी पे सी हो तो ये सी से होकर चली जाए। अभी प्रतिबिंब बनने का नियम बनाए बताएंगे, बस आपको थोड़ा सा ऐसा बता रहे हैं ताकि और समझ में आ जाए। ये ऐसे निकल गई, सपोज करिए सी यहाँ पे है, ये सी इस पर हो जाए यहाँ पर। अब ये सी है तो देखो प्रतिबिंब कहाँ पे बन गया, ऐसे तो बन गया, तो ये वास्तविक रूप में बन गया। और जब कोई प्रकाश किरणें, वही इसमें कह रहा किसी वस्तु से चलने वाली प्रकाश किरणें परावर्तन या अपवर्तन के पश्चात जिस बिंदु पर मिलती हैं, तो देखो यहाँ से चली प्रकाश किरणें ऐसे, इसके बाद यहाँ पे गई, दूसरी प्रकाश किरणें ऐसे गई, तो ये दोनों किरणें कहाँ पे मिल गई, यहाँ पे मिल गई आई पर, तो इसका प्रतिबिंब कैसा बन गया, आई आई डैश का। तो ये वास्तविक प्रतिबिंब है। तो वही इसमें कहा गया कि कोई वस्तु चलने वाली प्रकाश किरणें परावर्तन या अपवर्तन के पश्चात जिस बिंदु पर मिलती हैं या मिलती हुई प्रतीत होती है उस बिंदु को हम प्रतिबिंब कहते हैं। अब मुख्यतः क्या होता है, ये दो प्रकार का होता है, एक वास्तविक प्रतिबिंब है और दूसरा आभासी प्रतिबिंब। आप इतना पढ़ लीजिएगा, जो आगे होगा आपको नेक्स्ट टॉपिक में बताएंगे। इतना आप ध्यान से पढ़ लेंगे और आपको बस इतना ही पढ़ना है, बहुत ज़्यादा अंदर इसके नहीं जाना है। जितना हम आपसे पढ़ा रहे हैं, आप कहीं कोई बुक पढ़िए या ना पढ़िए, इसी में से आपको पूरा मिल जाएगा। 25 नंबर हमने आपको कहा था दिलाने के लिए, 25 नंबर आपका पूरा आएगा, उसमें कोई एक संदेश नहीं है कि संदेह है आपका। बस आप मेरे लेक्चर को देखते जाइए अच्छे से और अच्छे से पढ़ने तैयार करते जाइए ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। और वीडियो यदि आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और शेयर कर दीजिए ताकि अन्य दोस्त आपके पढ़ सकें। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।